दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप YouTube पर शॉर्ट्स वीडियो अपलोड कैसे कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हो कि youtube Shorts पर हम वीडियो अपलोड kaise kare, youtube shorts video upload करने का सही तरीका क्या है, अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में youtube एप्लीकेशन ओपन करना है। youtube ऐप ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले इस प्लस आइकन पर आपको जो है क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस प्लस आइकन पर क्लिक करोगे, इसके बाद आपको जो है क्रिएट अ शॉर्ट्स का ऑप्शन मिल जाएगा। दोस्तों अगर आपने जो है पहले से अपना जो है शॉर्ट्स वीडियो क्रिएट करके रखा और गैलरी में सेव करके रखा है तो गाइस यहाँ से डायरेक्टली उस वीडियो को आप जो है सेलेक्ट करके youtube Shorts पर आप जो है अपलोड कर सकते हो। लेकिन दोस्तों अगर आप भी youtube में ही शॉर्ट्स को क्रिएट करना चाहते हो और क्रिएट करके ही अपलोड करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको क्रिएट अ शॉर्ट्स ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल का कैमरा यहाँ पर ओपन हो जाएगा। और इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको सबसे पहले ऐड म्यूज़िक पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपना जो है म्यूज़िक सेलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पर अगर आप जो है पंद्रह सेकंड की वीडियो बनाना चाहते हो तो यहाँ पर आप पंद्रह सेकंड सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आप जो है सिक्सटी सेकंड की वीडियो बनाना चाहते हो तो यहाँ से आप सिक्सटी सेकंड जो है सिलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पर ऐड म्यूज़िक पर क्लिक करने के बाद जिस भी म्यूज़िक को आप अपनी वीडियो के लिए यूज़ करना चाहते हो यहाँ से आप सॉन्ग सेलेक्ट कर सकते हो। सॉन्ग पर क्लिक करने के बाद आपको इस एरो पर क्लिक करना और आपकी वीडियो में म्यूज़िक ऐड हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप कैमरे को स्विच कर सकते हो और यहाँ पर इस ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप स्लो मोशन और फास्ट मोशन जिस भी तरह के वीडियो बनाना चाहते हो यहाँ से आप ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर अगर आप नॉर्मल वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हो तो आपको वन एक्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पर आपको जो है नीचे की ओर अपनी वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए यहाँ पर आपको इस ऑप्शन पर टैप करना है। अगर आपने जो है गैलरी में कोई भी वीडियो सेव करके रखी है तो यहाँ पर गैलरी ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप जो है किसी भी वीडियो को यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो और यहीं से डायरेक्टली आप वीडियो को अपलोड भी कर सकते हो। और अपनी वीडियो को यहाँ पर क्रिएट करने के लिए आपको जो है इस रिकॉर्ड ऑप्शन पर क्लिक करके रखना है और इस पर क्लिक करते यहाँ पर आपकी वीडियो की रिकॉर्डिंग यहाँ पर जो है स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको अपनी वीडियो को कम्प्लीटली जो है रिकॉर्ड कर लेना है। अपनी वीडियो को यहाँ पर आपको जो है रिकॉर्ड करने के बाद आपको इस टिक ऑप्शन पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपनी वीडियो को एडिट कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो साउंड अगर आप चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से भी आप साउंड को चेंज कर सकते हो। और इसका दोस्तों यहाँ पर एडजस्ट ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपनी वीडियो में से किसी भी पार्ट को यहाँ पर आप कट भी कर सकते हो। और इसके अलावा दोस्तों टेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपनी वीडियो में टेक्स्ट ऐड कर सकते हो। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको और भी बहुत सारे ऑप्शन मिल रहे हैं, जैसे फिल्टर ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप फिल्टर सेलेक्ट कर सकते हो। और इसके बाद यहाँ पर जैसे आप नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करोगे, नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो अपनी वीडियो अपलोड करने का प्रोसेस मिल जाएगा।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो टाइटल ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको अपनी वीडियो का टाइटल ऐड कर लेना है। जो भी आपका वीडियो, जिस भी तरह का वीडियो है, आपको अपनी वीडियो के हिसाब से टाइटल डालने के बाद आपको जो है नीचे की और विजिबिलिटी में आपको जो है पब्लिक, प्राइवेट और अनलिस्टेड का ऑप्शन मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप वीडियो को पब्लिक करना चाहते हो तो आपको पब्लिक ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अगर आप वीडियो को प्राइवेट रखना चाहते हो तो यहाँ से आप प्राइवेट ऑप्शन भी सिलेक्ट कर सकते हो। और इसके बाद यहाँ पर आपको जो है नीचे की ओर सेलेक्ट ऑडियंस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको कोई भी नहीं करना है। और इसका दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे की ओर आपको सिंपली अपलोड शॉर्ट्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। और इस ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपका जो है शॉर्ट्स वीडियो अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जैसे आप your channel पर क्लिक करोगे, इसके बाद यहाँ पर आपका जो भी वीडियो अपलोड रहेगा वो यहाँ पर आपको शो हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा जो है वीडियो यहाँ पर अपलोड हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद जैसे यहाँ पर आप एडिट ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ से आप अपनी वीडियो को भी एडिट कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो ऐड डिस्क्रिप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप अपनी वीडियो का डिस्क्रिप्शन डाल सकते हो। और इसका दोस्तों यहाँ पर ऐड टैग पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपनी वीडियो के लिए टैग यहाँ पर आप डाल सकते हो। तो यहाँ पर आप डिस्क्रिप्शन और टैग डालने के बाद आपको सिंपली सेव पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करते यहाँ पर आपकी जो है वीडियो अपलोड हो जाएगी। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप youtube शॉर्ट्स पर आप जो है अपनी वीडियो अपलोड कर सकते हो। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना।